दोस्तों, इस वीडियो के पहले भी आपको धूर, कट्ठा, बीघा, धुरकी, फुरकी ये सब के विषय में विस्तार पूर्वक बताया गया था। मुझे उम्मीद है कि आप उस वीडियो को जरूर देखे होंगे। वह वीडियो एक कंसेप्चुअल वीडियो है, उसको देखना आपको जरूरी है, क्योंकि उस वीडियो में बारीकी से बताया गया है कि एक धुर बराबर कितना होता है, एक कट्ठा बराबर कितना होता है, एक बीघा बराबर कितना होता है, धुरकी क्या है, फुरकी क्या है, सब चीज क्लियर किया गया था। लेकिन उसमें भी कुछ लोगों का कंफ्यूजन था जो आज के इस वीडियो में दूर होने वाला है। और साथ में हम आज प्रैक्टिकल नॉलेज पर भी हम चर्चा करेंगे। जैसे कि कोई खेत है, उसका हम क्षेत्रफल निकाल लेंगे तो उसको हम धूर, कट्ठा, बीघा में कैसे परिवर्तित करेंगे, वो चीज़ आज की इस वीडियो में जानेंगे। और कुछ क्वेश्चन थे, उस क्वेश्चन को भी मैं लेकर आया हूं ताकि आपका जो कंसेप्ट है वो पूरा क्लियर हो सके। क्लियर तो क्वेश्चन भी बहुत मज़ेदार हैं, इसीलिए इस वीडियो में कंप्लीट बने रहे और संभव हो सके तो कॉपी पेन निकाल लें। तो सबसे पहले हम जो पिछला वीडियो बनाया गया था उसमें कुछ डेटा था, उस डेटा को पहले आपको बताते हैं, उसके बाद में आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। देखिए, ये है गंटरी जरीब और हम लोग पढ़ रहे हैं चेन सर्वे। चेन सर्वे में गंटरी जरीब का ही प्रयोग बेसिकली किया जाता है। तो देखिए, एक जरीब बराबर होता है, एक जरीब बराबर होता है सौ कड़ी। अगर हम फीट में देखें तो होता है छियासठ फीट, अगर हम गज में देखें तो होता है बाईस गज, अगर मीटर में देखें तो होता है बीस मीटर, अगर इंच में देखा जाए तो होता है सात सौ बानवे इंच, अगर हाथ में देखा जाए तो होता है चवालीस हाथ, और फिर अगर बीता में देखा जाए, बीता में तो होता है अट्ठासी बीता। ये डेटा आपको उस वीडियो में बताया गया था और आपको ये भी कहा गया था कि इसको याद करना जरूरी है क्योंकि ये पीछा छोड़ेगा नहीं, और बात सही है, पीछा नहीं छोड़ेगा, इसीलिए एकदम इसको याद कर लेना है। और साथ में आपको बताए थे कि एक धुरकी, एक धुरकी बराबर होता है बीस फुरकी, एक धुरकी बराबर बीस फुरकी, फिर एक धुर बराबर होता है बीस धुरकी, उसके बाद में एक कट्ठा बराबर होता है, एक कट्ठा बराबर बीस धूर, और फिर एक बीघा बराबर, एक बीघा बराबर होता है बीस कट्ठा। ये वाला चीज आपको याद होगा, मुझे उम्मीद है। अगर याद नहीं किए हैं तो याद कर लें, ये पीछा छोड़ेगा नहीं। और आपको तो पता ही है कि कट्ठा, धूर, धुरकी, फुरकी, बीघा का जो मान है वो हमेशा चेंज करते रहता है। वो डिपेंड करता है laggi के ऊपर। किसके ऊपर? laggi के ऊपर। किसका किसका मान? धूर का मान, कट्ठा का मान, बीघा का मान, या फिर कह लें धुरकी, या फिर कह लें फुरकी, या फिर चुरकी, ये सब जितना का मान है वो डिपेंड करता है किस पर, laggi के ऊपर। अब ये laggi kya hai आपको तो बताए थे उस वीडियो में, बांस का बना होता है। इस पर क्या करता है, डिपेंड करता है। जितना बड़ा laggi रहेगा, जितना बड़ा laggi रहेगा उतना बड़ा धुर का मान रहेगा। मतलब जितना बड़ा laggi है उतना लंबा चौड़ा एक जमीन को हम लोग क्या कहते हैं, ek dhur कहते हैं। उस वीडियो में बताए हैं, ठीक है। तो laggi छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है। इसीलिए जब ये सारी चीजें laggi पर डिपेंड करती है और जब laggi ही छोटा बड़ा हो जाए तो ये सारा चीज क्या हो जाएगा, छोटा बड़ा हो जाएगा। सिंपल सी फंडा है, क्योंकि सब इस पर डिपेंड हो रहा है। और ये सब जो है एक्चुअली क्षेत्रफल की इकाई है। किसके इकाई है, क्षेत्रफल के, क्षेत्रफल के इकाई। क्षेत्रफल के इकाई कहने का मतलब समझ में आया? जैसे कि कोई एरिया है, ये मान लेते हैं कि कोई खेत है। अब क्या करते हैं, ये समझिए कि वर्गाकार खेत है जिसकी भुजा की लंबाई है 10 मीटर। और जब इसका हम निकालते हैं क्षेत्रफल तो क्या आता है, 10 मतलब कि 100 मीटर स्क्वायर आ जाएगा। भुजा का स्क्वायर होता है, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा का स्क्वायर। तो भुजा कितना है 10, तो 10 दहाई 100 हो गया, और मीटर को गुना मीटर से करेंगे तो मीटर स्क्वायर। तो यही है क्या चीज, इकाई। अगर इसको नहीं दर्शाएंगे इकाई को तो फिर यह एक संख्या केवल रह जाएगा। केवल लिख देंगे 100, भाई इसका क्षेत्रफल 100 है तो 100 क्या है, 100 कट्ठा है कि 100 सेंटीमीटर स्क्वायर है कि 100 स्क्वायर गज है कि क्या है, है कि नहीं। तो हमें यूनिट लगाना पड़ता है। तो इस इकाई के जगह पर जब ये क्षेत्रफल की इकाई है तो यहाँ पर 100 के बाद में या तो कट्ठा या तो धूर या तो बीघा ये सब लगाया जा सकता है। क्षेत्रफल का ही ये सब क्या है, इकाई है। बात समझ में आ रही है? ये एकदम छोटा चीज है, ये सब बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये सब खुद आप समझदार हैं। चलिए, आपको तो बताया गया था laggi पर डिपेंड करता है, और ये जो laggi है बेसिकली हाथ से मापा जाता है। किससे मापा जाता है, हाथ से। ये laggi जो है हाथ से मापा जाता है कि भाई laggi का लंबाई एक हाथ है कि दो हाथ है कि तीन हाथ है कि चार हाथ है कि साढ़े चार हाथ है कि पौने पांच हाथ है। इस तरह करके 4 से लेकर 12 हाथ का पूरे भारतवर्ष में laggi चलता है। कुछ भी laggi चल सकता है कि नहीं। तो वह बेसिकली हाथ से मापा जाता है। तो आपको पता करना पड़ेगा कि आपके क्षेत्र में कितने हाथ का laggi चलता है। ये सब बातें आपको उस वीडियो में बताई गई थी, ये बेसिक वीडियो है, क्लियर। चलिए अब आज की वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं उस पर चर्चा करते हैं। मान के चलिए, मान के चलिए कहाँ गया, हाँ, मान के चलिए कि एक प्लॉट है जिसका लंबाई है, जिसका लंबाई है 100 गज। कितना है, 100 गज, और चौड़ाई है 50 गज।
बात समझ में आ रही है? लंबाई है 100 गज और चौड़ाई कितना है? 50 गज। अब इसका हमको क्षेत्रफल निकालना है, वो भी धूर कट्ठा बीघा में। कैसे निकालेंगे? तो सबसे पहले आपको पता करना पड़ेगा कि भाई ये जो धूर कट्ठा बीघा है इसका मान चेंज करता है। अच्छा, मान चेंज क्यों करता है भाई? ये डिपेंड करता है laggi के ऊपर। अच्छा, laggi के ऊपर डिपेंड करता है। अच्छा, ये जो जहां पर खेत स्थित है वहां पर कितना हाथ का laggi चलता है, सबसे पहले हम यही पता करेंगे। भाई ये जहां पर खेत है वहां पर कितना हाथ का laggi चलता है। मान लेते हैं कि 5 हाथ का laggi चलता है। कितना हाथ का चलता है? 5 हाथ का laggi चलता है। अगर 5 हाथ का laggi चलता है तो यहां पर लिख देते हैं 5 हाथ का laggi. सवाल समझ में आया? एक खेत है जिसकी लंबाई 100 गज, चौड़ाई क्या है 50 गज। खेत नहीं, ये बहुत बड़ा टाण होगा, है कि नहीं? अब इसका क्षेत्रफल निकालना है, किसमें? धूर में, कट्ठा में, बीघा में, धुरकी में, फुरकी में। ओके, चलिए, और वहां पर कितना हाथ का laggi चलता है? 5 हाथ का। ये जब तक पता नहीं रहेगा तब तक धूर कट्ठा बीघा का मान निकालना बहुत ही टफ हो जाएगा, नहीं निकलेगा, गलत निकल जाएगा, है कि नहीं? क्योंकि कितना हाथ का वहां laggi से मापा गया है ये जानना जरूरी है। चलिए, ये आपको पहला वीडियो में बताया गया था कि ek dhur का जो मान है वो निकलता है एक laggi, एक laggi के स्क्वायर से, या तो फिर एक laggi गुना एक laggi, ये आपको बताए थे पहला वीडियो में, क्लियर। तो इसको आपको जिंदगी भर के लिए याद करना है कि जो धूर का मान है वो निकलता है एक laggi का स्क्वायर करने से। जितना हाथ का laggi चलेगा यहां पर रख देंगे, उसका स्क्वायर कर देंगे, ek dhur का मान दे देगा, है कि नहीं। चलिए, अगर यहां पर 5 हाथ का laggi चल रहा है इस खेत में तो क्या करेंगे, तब ek dhur का मान कितना निकलेगा, ब्लैक से ही लिखते हैं। तो एक laggi के जगह पर क्या लिख देंगे, 5 हाथ लिख देंगे, क्योंकि laggi का लंबाई कितना है, 5 हाथ, तो एक laggi के जगह पर हम 5 हाथ लिख देंगे। अगर स्क्वायर है तो स्क्वायर कर देंगे। ये किसका मान निकलेगा, ek dhur का मान निकलेगा, क्लियर। अब देखिए 5 हाथ, अच्छा इसका जो क्षेत्रफल निकलेगा वो किस में निकलेगा, गज में निकलेगा, गज में, स्क्वायर गज में। चलिए, अगर ये एक आयत है तो आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुने चौड़ाई। सबसे पहले इसी का क्षेत्रफल निकाल लेते हैं। लंबाई कितना, 100 गज, चौड़ाई कितना है, 50 गज। अब दोनों को गुणा कीजिए, कितना आ जाएगा, अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी, कितना आ जाएगा, 5000 गज। 5000 गज का क्या आया, स्क्वायर आया, क्योंकि क्षेत्रफल है तो स्क्वायर तो लगेगा, ये तो पक्का है, ठीक है। इसका क्षेत्रफल 5000 गज स्क्वायर आया। अब यहां पर ये जो हाथ है, अगर हम इसका भी स्क्वायर कर देंगे तो इतना स्क्वायर हाथ ek dhur बराबर आ जाएगा, लेकिन फिर इसको धूर कट्ठा बीघा में बताने मुश्किल हो जाएगा। क्यों मुश्किल होगा? क्योंकि ये गज स्क्वायर में है भाई, तो हमको धूर का मान भी गज स्क्वायर में चाहिए जहां पर 5 हाथ का laggi चलता है, तभी ना हम कन्वर्ट कर पाएंगे। एक ही तरह का रहेगा तभी ना होगा वहां पर काम, है कि नहीं। चलिए, तो 5 हाथ, तो सबसे पहले हमें जानना पड़ेगा कि एक हाथ में कितना गज होता है।
एक हाथ में कितना गज होता है। अब आपके सामने समस्या खड़ा हो गया कि भाई ये कैसे याद रहेगा। देखिए सबसे बड़ा जड़ है यही है जड़ी बूटी आपका, ये वाला चीज पता है तो फिर यहां से निकाल सकते हैं। क्या हमको निकालना है कि एक हाथ बराबर कितना गज होता है। तो आप जान रहे हैं कि यहां पर 44 हाथ बराबर कितना है, 22 गज है। देख सकते हैं ये सब बराबर है आपस में, 44 हाथ बराबर 22 गज, तो यहीं पर निकल जाएगा। देखिए कैसे निकलेगा, क्या है 44 हाथ यहीं पर लिख देते हैं, फिर इसको मिटा देंगे। 44 हाथ बराबर में 22 गज, यही चीज है। अब यहां पर एक हाथ बराबर कितना हो जाएगा, एक हाथ बराबर ये 22 और ये जो 44 है इधर डिवाइड में चला जाएगा तो 44 ये गज है तो गज में ही रहेगा, 22 से कम 22, 22 दूना 44, क्या आया 1/2, मतलब कि 0.5 गज। कितना बराबर, एक हाथ बराबर। तो कहां से निकला, यहां से निकला है कि नहीं। तो इसीलिए आपको बोले थे कि इसको याद कर लें, ये सबको भी याद कर लें, और भी बहुत सारी चीजें आपको याद करने को मिलेंगी। अभी तो शुरू हुआ है कहानी, ठीक है। चलिए, यानी कि एक हाथ के जगह पर हम 0.5 गज लिख सकते हैं। तो चलिए लिखते हैं, कहां गया, हाँ यहां पर 5 हाथ है तो 5 गुना हो जाएगा क्या चीज, 0.5, सिंपल सी फंडा है, इसका हो जाएगा स्क्वायर। या तो फिर यहां पर आप सीधे पहले यहां पर क्या लिख दीजिए, गज लिखिए पहले, गज, और इसका होल स्क्वायर कर दीजिए, या फिर बाद में भी वर्ग गज लिख सकते थे। क्या है 5 गुना आधा, ये क्या है 0.5 का मतलब होता है आधा, तो 5 का गुना आधा से करेंगे तो अढ़ाई होगा, है कि नहीं, तो 2.5 हो जाएगा। और यहाँ पर क्या है गज और होल स्क्वायर है तो होल स्क्वायर लगा दिए। अब यहाँ पर क्या कीजिए, 2.5 का भी स्क्वायर है और गज का भी स्क्वायर है। अगर होल में स्क्वायर रहे तो संख्या का भी स्क्वायर रहता है और यूनिट का भी, ठीक है, जो भी संख्या हो सबका स्क्वायर रहेगा। तो यहां पर अगर 2.5 का स्क्वायर करते हैं मतलब कि 2.5 और 2.5 को अगर हम गुना करते हैं तो कितना आ जाएगा, 6.25 आएगा। कितना आएगा, 6.25। और यहाँ गज का स्क्वायर या फिर वर्ग गज लिख सकते हैं। चलिए हम गज का स्क्वायर लिख देते हैं, मतलब कि ये एक धुर का मान हमको दे दिया, एक धुर बराबर में कितना, सवा छह स्क्वायर गज। कहां पर, जहां पर 5 हाथ का laggi चलता है वहां पर। क्लियर। जब एक धुर का मान निकल गया तो ये वाला जमीन कितना धुर है वो आसानी से निकल सकता है। कैसे, यहां पर देखिए इस जमीन का क्षेत्रफल जो है टोटल एरिया कितना आया है, 5000 स्क्वायर गज आया है। तो इस क्षेत्रफल को हम करेंगे क्या, इससे डिवाइड कर देंगे, मतलब एक धुर का जितना भी मान है उससे क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे, तो ये जमीन कितना धुर है निकल जाएगा। अगर इस तरह से आपको समझ में नहीं आता है तो आपको हम एक एक नियम से, नियम से समझा देते हैं। वो कैसे, देखिए यहां पर क्या है, एक धुर बराबर में इतना स्क्वायर गज आया है। अच्छा, इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं 6.6.25 गज का स्क्वायर बराबर में एक धुर, हाँ बिल्कुल लिख सकते हैं।
अरे भाई एक धुर बराबर में इतना गज है, इतना स्क्वायर गज, तो इतना स्क्वायर गज बराबर एक धुर है, मतलब इसको इधर और इसको इधर कर दिए, बात बराबर है, ठीक है। अब एक केजी इधर संतरा है, एक केजी इधर सेब है, ठीक है। अब दोनों मतलब तराजू में जब तोलेंगे तो दोनों सेम रहेगा, फिर इसको आप इधर कर दीजिए और उसको इधर कर दीजिए, तो क्या इधर उधर होने लगेगा? नहीं, वही रहेगा, है कि नहीं। तो वही चीज यहाँ पर करिए किए हैं। चलिए अब यहाँ पर इतना गज स्क्वायर बराबर अगर एक धुर होता है तो एक गज स्क्वायर बराबर कितना होगा, एक गज स्क्वायर बराबर में कितना होगा, ये जो 6.25 है इधर क्या आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा, यानी एक बटा छह दशमलव दो पाँच क्या हो जाएगा, धुर हो जाएगा। नहीं, ये 6.25 इधर डिवाइड में चला जाएगा। अच्छा, इतना स्क्वायर गज बराबर में इतना धुर होता है, मतलब कि एक गज स्क्वायर में इतना धुर हो रहा है, तो इतना गज स्क्वायर बराबर में कितना दूर होगा, तो यहां पर लिखेंगे इसीलिए 5000, क्या लिखेंगे, 5000 गज का स्क्वायर बराबर में हो जाएगा। अब इधर भी 5000 से गुना करना पड़ेगा, है कि नहीं, तो 5000 डिवाइडेड में हो जाएगा 6.25, इतना क्या आएगा, धूर आएगा, है कि नहीं। क्या किए, इसी समीकरण में हम दोनों तरफ 5000 से गुना कर दिए हैं, तो यहाँ पर एक गज स्क्वायर था तो इधर हो जाएगा पाँच गज, पाँच हजार गज स्क्वायर, और इधर भी अगर 5000 से गुना करेंगे तो 5000 डिवाइडेड में जो भी रहेगा वो तो रहेगा ही, है कि नहीं, वो तो चेंज होने वाला नहीं है, तो इतना दूर हो गया। अब इसको आगे बढ़ाइए, 5000 को 6.25 से डिवाइड कीजिए, देखिए क्या आता है, या फिर इसको आप इस तरह से भी यहाँ पर डिवाइड कर सकते हैं, जैसे कि 5000 है डिवाइडेड बाय क्या है 6.25। हम डायरेक्ट कैलकुलेटर से भी कर सकते थे, लेकिन देखिए आपको कैलकुलेशन का भी तरीका पता होना चाहिए और टीचर से ही सीखने को मिलता है नया नया तरीका और अच्छा तरीका, कंसेप्चुअल तरीका, ठीक है। देखिए ये वाला अगर हम दशमलव यहाँ से हटाएंगे, जैसे ही हटाएंगे तो इस दशमलव के बदले में एक दो जीरो ऊपर में चला जाएगा। कितना जीरो चला जाएगा, दो जीरो एक्स्ट्रा चला जाएगा। क्यों? क्योंकि यहां पर दशमलव के बाद में दो अंक था, इसीलिए नीचे वाला संख्या का जब हम दशमलव हटाएंगे तो ऊपर में उतना ही जीरो क्या हो जाएगा, बैठ जाएगा। तो यहाँ पर दो दशमलव के बाद में दो अंक था तो दो जीरो ऊपर में बैठ गया। चलिए डायरेक्ट हम इसको 25 से काटते हैं, क्योंकि 625 जो है वो 25 का क्या है, स्क्वायर है। तो अगर 25 से काटेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर 25 आएगा, क्लियर। और यहाँ क्या हो जाएगा, 25 दूना 50, मतलब कि यहाँ पर क्या आ गया, 2000 आ गया, मतलब कि यहाँ पर एक और जीरो इतना आ गया। फिर काटिए 25 एकम 25 और 25 अट्ठी दो सौ, फिर यहाँ डबल जीरो, मतलब कि कितना आया, 800 धूर आ गया, 800 धूर। मतलब यहाँ पर अगर 5000 को आप इतना से डिवाइड कीजिएगा तो कितना आएगा, 800 आएगा, मतलब कि इतना धूर आएगा। कितना स्क्वायर गज बराबर, 5000 स्क्वायर गज बराबर। तो धूर में मान हमको पता चल गया इस जमीन का जहां पर 5 हाथ का laggi चलता है। चलिए धूर का मान निकाल दिए। अब हमको कट्ठा में भी निकालना है, बीघा में भी निकालना है, तो कैसे निकालेंगे भाई?
हमको पता है कि 20 धुर में एक कट्ठा होता है, 20 धुर में एक कट्ठा होता है, तो इतना धुर है तो इसको हमको 20 से डिवाइड करना पड़ेगा, 20 से डिवाइड करना पड़ेगा ताकि वो चीज कट्ठा में परिवर्तित हो जाए। तो इसीलिए क्या हो जाएगा, 800, 800 धुर बराबर 800 धुर बराबर 800 डिवाइडेड बाय क्या करेंगे, 20 से डिवाइड कर देंगे। यानी जो भी धूर का मान रहेगा उसको आप 20 से जब डिवाइड कर दीजिएगा तो वो चीज किस में चेंज हो जाएगा, कट्ठा में चेंज हो जाएगा। अब एक जीरो एक जीरो कट गया, दो एकम दो, फिर दो चौके आठ जीरो, मतलब कितना आया, 40 कट्ठा आया। मतलब यही जमीन क्या है, 40 कट्ठा है। अभी हम सब समझा दे रहे हैं। फिर हो जाएगा, फिर यहां पर लिखेंगे, फिर यहां पर 40 कट्ठा है तो 40 कट्ठा बराबर, 40 कट्ठा बराबर हो जाएगा 40 डिवाइडेड बाय 20, ये चीज किस में चेंज हो जाएगा, बीघा में चेंज हो जाएगा, है कि नहीं। 20 से डिवाइड क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हम आपको पहले बता चुके हैं। देख सकते हैं यहां पर कहां गया, देखिए यहां पर एक कट्ठा बराबर में 20 दूर है, एक बीघा में 20 कट्ठा होता है, तो 20 से डिवाइड करना पड़ेगा। जैसे ही हम एक कट्ठा यहां पर बोलेंगे तो ये वाला 20 जो है डिवाइड में चला जाएगा, किसके साथ, बीघा के साथ, है कि नहीं। तो वही चीज है यहां पर। चलिए, तो बीघा के साथ यहां पर 20 से डिवाइड कर दिए तो 0 0 कट गया, दो एकम दो, दो दूना चार, तो कितना आया, 2 बीघा आया। देखिए मतलब कि 40 कट्ठा बराबर 2 बीघा। अब देखिए ये जो जमीन है हम तीन, तीन यूनिट में हम माप लिए। अगर हम धूर में देखें तो कितना है, 800 धूर है। ये यही जमीन क्या है, 800 धूर है। अगर हम कट्ठा में देखें तो कितना कट्ठा है, 40 कट्ठा है। कितना कट्ठा है, 40 कट्ठा है। अगर हम बीघा में बात करेंगे तो 2 बीघा है। बस यही चीज आपको समझा रहे थे, कोई बड़ी चीज थोड़ी ना है, यही जमीन। अब यहां पर देखिए, यहां पर 5 हाथ का laggi चलता है, इसीलिए यहां पर 800 धूर आ रहा है, ये जमीन 40 कट्ठा आ रहा है, 2 बीघा आ रहा है। लेकिन हो सकता है यही जगह पर अगर 4 हाथ का चले तो फिर यहां पर धूर कट्ठा बीघा का मान जो है चेंज होने लगेगा, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि धूर कट्ठा बीघा का जो मान है वो डिपेंड करता है किस पर, laggi पर, कि वहां पर कितना हाथ का laggi चल रहा है। क्लियर। चलिए अब इसको आप धुरकी फुरकी में भी बदल सकते हैं चाहेंगे तो। जैसे कि 800 धूर है, अगर इसको आपको धुरकी में बदलना है तो 800 को 20 से गुना कर दीजिए तो वो चीज धुरकी में परिवर्तित हो जाएगा। अगर आपको फुरकी में परिवर्तन करना है तो जो धुरकी में जो भी मान आएगा उसको भी 20 से गुना कर दीजिए तो वो चीज फुरकी में चेंज हो जाएगा। फिर चुरकी में चेंज करना है तो उसको भी 20 से गुना कीजिए, चुरकी में चेंज हो जाएगा। तो इस तरह से आप चेंज कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। इसी पर चलिए हम एक क्वेश्चन बनाते हैं ताकि आपको और भी चीजें क्लियर हो जाए। यहां पर बोला गया है कि 70 फीट लंबी और 55 फीट चौड़ी किसी आयताकार खेत का क्षेत्रफल 4.5 हाथ की laggi से कट्ठा धूर धुरकी में बतावें।
कितना फीट लंबी है? 70 फीट लंबी है तो 70 फीट लंबी बना दिए। फिर 55 फीट चौड़ी है तो 55 फीट चौड़ी बना दिए। एक आयताकार खेत है, 70 फीट लंबा, ठीक है, और 55 फीट चौड़ा, एक आयताकार खेत है। अगर ये आयताकार खेत है तो बताइए क्षेत्रफल कितना होगा? 70 को गुना अगर हम 55 से कर देंगे तो इस खेत का क्षेत्रफल निकल जाएगा, क्योंकि आयताकार क्षेत्र है, आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुने चौड़ाई। लंबाई है 70, चौड़ाई है 55, तो 70 गुने क्या हो जाएगा? 55 हो जाएगा। अब इसको गुना कीजिए, सात पचे पैंतीस के पाँच हाथ में तीन, सात पचे पैंतीस और तीन अड़तीस, एक जीरो है, जीरो बैठ गया। अब इतना क्या आएगा? फीट का स्क्वायर आएगा, मतलब कि स्क्वायर फीट या फिर वर्ग फीट लिख सकते हैं। इसका क्षेत्रफल हम निकाल दिए। अब यहाँ पर बोला गया है कि साढ़े चार हाथ की laggi से, साढ़े चार हाथ की laggi से कट्ठा धूर धुरकी में मान बताना है। देखिए यहाँ पर ये सवाल जो है अधूरा हो जाता कब? जब यहाँ पर ये वाला चीज दिया हुआ नहीं रहता तब। मतलब कि साढ़े चार हाथ अगर ना दिया रहे और बोला जाए कि इस खेत को आप, मतलब अगर 70 फीट लंबा है, 55 फीट चौड़ा है, आयताकार खेत है, इसका आप जो क्षेत्रफल है वो धूर में, कट्ठा में, बीघा में बतावें तो गलत निकल सकता है, गलत निकल सकता है। बिल्कुल अपने क्षेत्र के अनुसार सही निकाल दीजिएगा। आप जान रहे हैं कि मेरे हाथ सवा छह हाथ का laggi चलता है, तो फिर सवा छह हाथ के आधार पर कट्ठा धूर बीघा का मान निकाल दिए, धुरकी का मान निकाल दिए। लेकिन सवाल में ये चीज दिया हुआ है तो यही इसी का प्रयोग करेंगे और दूसरा चीज का नहीं करेंगे। अपना क्षेत्र गया बाण में, है कि नहीं। चलिए, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहला चीज है कि एक धूर का मान पहले निकाला जाए। और एक धूर का मान हम लोग निकालने के लिए जानते हैं, ek dhur का अगर हमको मान निकालना हो तो क्या होता है, एक laggi, एक laggi का क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे, तो ek dhur का मान निकल जाएगा, है कि नहीं। अब इसी चीज को, ये वाला एकदम पॉइंट वाला चीज है, इसको तो हम आपको तो नोट करना ही होगा। अब इसको क्या करते हैं, तीन पार्ट में बांट देते हैं, एक पार्ट इधर हो गया, दो पार्ट और एक तीन पार्ट हो गया, ताकि बहुत चीज़ें लिखनी है इसीलिए आपको सारी चीज़ समझ में यहीं पर आ जाए, ठीक है। तो देखिए ek dhur बराबर होता है एक laggi का स्क्वायर, तो इसीलिए यहाँ क्या हो जाएगा, ek dhur बराबर हो जाएगा एक laggi. अब यहाँ पर एक laggi कितना का है, साढ़े चार हाथ का है, मतलब कि हम चार दशमलव चार दशमलव पाँच हाथ लिख सकते हैं, है कि नहीं। अरे भाई एक laggi का लंबाई कितना है, साढ़े चार हाथ, तो फोर पॉइंट फाइव लिख दिए, क्लियर। इतना हाथ का स्क्वायर हो गया। अब ये जो laggi था वो हाथ में चेंज हो गया। अब देखिए यहाँ पर जो क्षेत्रफल है वो किसमें दिया गया है, स्क्वायर फीट में दिया गया है। तो हम करेंगे क्या, स्क्वायर फीट में अगर दिया गया है तो हाथ को हम इस फीट में चेंज करने का प्रयास करेंगे। तो हमको पता है कि एक हाथ का लंबाई कितना होता है, डेढ़ फुट होता है। अब ये चीज कहां से निकालिएगा, बस यहीं से, जहां जड़ है, ये वाला जड़ है, कितना हाथ बराबर किसमें निकालना है, फुट में निकालना है। तो क्या कीजिए, 44 हाथ बराबर छियासठ फीट लिखिए सबसे पहले, फिर उसी तरह से एक एक नियम से जब निकालिएगा तो डेढ़ फीट आएगा। एक हाथ बराबर कितना आएगा, डेढ़ फीट आएगा। तो चलिए यहां पर क्या करेंगे, 4.5 है, गुना कर देंगे 1.5 से, तो ये चीज किसमें चेंज हो जाएगा, फीट में चेंज हो जाएगा। क्लियर? 4.5 था तो वही लिखेंगे 4.5 है कि नहीं, और 1.5 फीट से इसीलिए गुना किए क्योंकि एक हाथ में इतना ही फीट होता है, मतलब 1.5 फीट होता है। अब देखिए 4.5 और 1.5 को गुना कीजिए तो कितना आ जाएगा, पंद्रह पच्चे पचहत्तर के पाँच, हाथ में बच गया सात, पंद्रह चौके साठ और सात सड़सठ, दो अंक के बाद दशमलव को कि देखिए पाँच के बाद में दशमलव है, फिर यहाँ पर पाँच के दस, दस, दशमलव है, तो दोनों को गुना किए हैं तो दो अंक के बाद दशमलव बैठाना पड़ेगा, एक अंक और एक अंक, कितना हो गया दो अंक, दो अंक के बाद दशमलव बैठा दिए। अब यहाँ पर क्या है, फीट है तो फीट लिखेंगे, होल स्क्वायर है तो होल स्क्वायर रखे ही रहेंगे। अब छः दशमलव पचहत्तर का कीजिए स्क्वायर, कहाँ गया मोबाइल, ठीक है, हम तुरंत मोबाइल से स्क्वायर करते हैं और आपको तुरंत बताते हैं ताकि हर चीज़ आपको जल्दी समझ में आ जाए। अच्छा जल्दी कैसे समझ में आएगा, कोई ज़रूरी है? अच्छा बहुत सारा इसमें प्रॉब्लम है, कहाँ पर रहता है कैलकुलेटर का जल्दी जैसे यूज नहीं करते हैं, पता नहीं। हाँ ठीक है, कितना है six point six point seven five into six point seven five बराबर में आ गया पैंतालीस दशमलव पाँच छः, पैंतालीस दशमलव पाँच छः वर्ग फीट, या तो फिर इसको आप फीट का स्क्वायर लिख सकते हैं। ये किसका मान आया, ek dhur का मान आया। देखिए ek dhur का मान आपको पता चल गया कि साढ़े पैंतालीस स्क्वायर फीट होता है जहां पर साढ़े चार हाथ का laggi चलता है वहां पर। अब ये खेत है, ये क्या है, खेत है। अब इस खेत का हमको निकालना है धूर कट्ठा बीघा में इसका क्षेत्रफल। तो यहाँ पर तो, अम, केवल ek dhur का मान निकला है। अब यहाँ पर क्षेत्रफल कितना है, 3850 स्क्वायर फीट। इसको क्या करेंगे हम, इससे डिवाइड कर देंगे तो फिर धूर में चेंज हो जाएगा, है कि नहीं। तो इसीलिए क्या हो जाएगा, खेत का, खेत का क्षेत्रफल बराबर, खेत का क्षेत्रफल किसमें, धूर में पहले निकालते हैं, तो 3850 कर देंगे और डिवाइड किससे कर देंगे, ek dhur का मान कितना है, पैंतालीस दशमलव पाँच छः से, तो पैंतालीस दशमलव पाँच छः से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, तो ये चीज़ किसमें चेंज हो जाएगा, धूर में चेंज हो जाएगा। ठीक है, तो क्या कीजिए आप 4850 को फिर इससे डिवाइड कीजिए। डिवाइड करने आता है कि नहीं आता है, पहले दशमलव को हटाइए, काटिए छाटिए, बहुत प्रक्रिया लंबा हो जाएगा, वीडियो लंबा हो जाएगा, इसीलिए हम तुरंत यहीं से कैलकुलेटर के द्वारा सॉल्व कर देते हैं। ठीक है, छुमंतर कितना है 3850, डिवाइड करना है किससे, पैंतालीस दशमलव पाँच छः से, तो आ गया ये चौरासी, चौरासी दशमलव पाँच आया, इतना धूर। वाह, मतलब कि इस खेत का जो क्षेत्रफल है वो 84 धूर है। कितना धूर है, 84 धूर है। एक चीज तो यहां पर कैलकुलेट हो गया, आ गया।
अब हमको इसको कट्ठा में बदलना है, क्योंकि यहाँ पर बोला गया है कि कट्ठा में, धूर में, धुरकी में, सब में आपको बदलना है। तो धूर में पता चल गया। अब इसी चीज़ को यदि आप कट्ठा में बदलिएगा, किसमें, कट्ठा में, तो देखिए कट्ठा में कैसे बदलाएगा। इसको आप 20 से डिवाइड कर दीजिए तो कट्ठा में चेंज हो जाएगा, है कि नहीं। तो हो जाएगा यहाँ पर चौरासी दशमलव पाँच, इसको 20 से डिवाइड कर दीजिए तो ये चीज़ जो है वो कट्ठा में चेंज हो जाएगा। काट के देख सकते हैं। चलिए एक यहाँ पर जीरो हटाते हैं, दशमलव हटाते हैं तो यहाँ पर आ जाएगा। अब दो से काटिए, ठीक है, तो यहाँ पर एक सौ हो जाएगा, फिर यहाँ दो चौके दो चौके आठ, दो दूना चार, फिर यहाँ दो दूना चार, फिर यहाँ पर बच गया एक, दो पचे दस, इतना आया। अब सौ को आप फिर डिवाइड कीजिए तो यहाँ पर आ जाएगा, मतलब कि आ जाएगा चार दशमलव दो दो पाँच कट्ठा। देखिए कट्ठा में भी चेंज हो गया, मतलब कि ये जो ज़मीन है लगभग सवा, मतलब कि सवा चार कट्ठा है। कितना कट्ठा है, सवा चार कट्ठा, 4.225। हालांकि आगे की वीडियो में आपको बताएंगे कि दशमलव के बाद में जो 2 2 5 है या फिर जो भी रहेगा दशमलव के बाद में संख्या, उसका कैलकुलेशन कैसे किया जाए। हाँ, चार कट्ठा मतलब हम समझ रहे हैं कि चार कट्ठा बराबर कितना यहाँ पर हो रहा है, लेकिन दशमलव के बाद वाला प्रॉब्लम बाद के वीडियो में बताया जाएगा, क्योंकि अगर यहीं पर बताएंगे तो वीडियो हो सकता है कि ज़्यादा लंबा हो जाएगा। क्लियर, ठीक है। अब देखिए धुरकी में भी अगर निकालना है तो धुरकी में भी निकाल सकते हैं। हम जानते हैं कि एक धुर बराबर होता है 20 धुरकी, तो इसी चीज को आप क्या कीजिए, 20 से गुना कर दीजिए तो धुरकी में चेंज हो जाएगा, है कि नहीं। तो समझ में आ गया होगा, मुझे उम्मीद है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, बोला गया है यहाँ पर कि चार हाथ की laggi से जो जमीन एक बीघा पांच कट्ठा है, वही जमीन पांच हाथ की laggi से मापने पर कितना होगा। वाह वाह, देखिए पांच हाथ चार हाथ, बोला गया कि चार हाथ की laggi से जो जमीन एक बीघा पांच कट्ठा है, कितना, एक बीघा पांच कट्ठा है, वही जमीन पांच हाथ की laggi से मापने पर कितना होगा। तो सबसे पहले देखते हैं कि भाई यहां पर कितना जमीन है, एक बीघा पांच कट्ठा है, कितना जमीन है, इसको पहले हम पार्टीशन करते हैं, दो भागों में बांटते हैं। चलिए सीधा बटा गया। चलिए यहां पर है एक बीघा, एक बीघा पांच कट्ठा, इसको आप सबसे पहले धूर में चेंज कर दीजिए, पूरा जो मान है धूर में। अच्छा एक बीघा में कितना होता है, बीस कट्ठा, तो हम एक गुना क्या कर देंगे, बीस कर देंगे, प्लस में जोड़ देंगे पांच, तो ये वाला पूरा चीज किस में चेंज हो जाएगा, कट्ठा में चेंज हो जाएगा। नहीं, अरे भाई एक बीघा में बीस कट्ठा और पांच कट्ठा और है तो बीस और पांच पच्चीस कट्ठा, देखिए पच्चीस कट्ठा यहीं पर आ जाएगा। बीस को गुना से करेंगे तो बीस प्लस क्या हो जाएगा पांच बराबर में पच्चीस, क्या चीज, कट्ठा। ये वाला चीज कट्ठा में परिवर्तित हुआ। अब इसको हमको धुर में परिवर्तित करना है तो क्या करेंगे, पच्चीस को गुना हम बीस से कर देंगे तो ये वाला चीज क्या हो जाएगा, धुर में परिवर्तित हो जाएगा। क्यों? क्योंकि एक कट्ठा में होता है बीस धुर, तो पच्चीस कट्ठा में कितना होगा, पच्चीस गुने बीस धुर।
तो कितना जाएगा, 25 दूनी 50, यानी कि 500 धूर आया। यानी ये जो जमीन है एक बीघा पांच कट्ठा, इसका मतलब 500 धूर हुआ, 500 धूर हुआ। तो ये कितना हाथ के लगी से, चार हाथ की लगी से, चार हाथ के लगी से। अच्छा, चार हाथ के लगी से हम सबसे पहले निकाल लेते हैं कि भाई चार हाथ के लगी से एक धूर में कितना होता है, चार हाथ की लगी से एक धूर में कितना होता है। तो यहीं पर निकालते हैं, चार हाथ की लगी से एक धूर बराबर, एक धूर बराबर कितना होगा, लगी का स्क्वायर, मतलब कि चार हाथ का स्क्वायर हो जाएगा। नहीं, अरे भाई एक लगी का स्क्वायर होता है, ये तो जड़ है धूर निकालने का। अब एक लगी की जगह पर क्या रखेंगे, चार हाथ, तो यहाँ चार हाथ रख दिए, चार हाथ का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। तो चार चौके कितना आएगा, सोलह, सोलह हाथ का क्या हो जाएगा, स्क्वायर। यानी एक धूर का मान सोलह इतना आया, इतना आया, ठीक है, इसको अंडरलाइन नहीं करते हैं, सोलह हाथ स्क्वायर आया। आप कहेंगे भाई इसको हाथ स्क्वायर में ही निकाल दिए, तो क्या हाथ लंबाई का यूनिट नहीं है? है यहाँ पर फीट गज ये सब का भी चर्चा अगर नहीं किया गया तो आप हाथ स्क्वायर में भी निकाल करके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक धुर का मान सोलह कितना आया, सोलह हाथ का स्क्वायर आया। तो देखिए अगर पाँच सौ धुर है, कितना धुर है, पाँच सौ धुर है, तो कितना स्क्वायर हाथ आएगा, इसको क्या करना पड़ेगा, सोलह से गुना करना पड़ेगा। तो चलिए सोलह सौ गुना करेंगे। इसीलिए पाँच सौ धुर अगर जमीन है, पाँच सौ धुर अगर जमीन है तो ये किसके बराबर हो जाएगा, पाँच सौ गुना में सोलह। तो ये चीज पूरा किस में चेंज हो जाएगा, हाथ के स्क्वायर में, यानी स्क्वायर हाथ में। तो सोलह पच्चीस हो जाएगा अस्सी, और यहाँ डबल जीरो, यानी कि आठ हजार हाथ स्क्वायर आया। बताइए ये वाला जो चीज, चीज प्राप्त हुआ वो कितने हाथ के लगी से, चार हाथ के लगी से। अगर चार हाथ के लगी से अगर देखा जाए तो आठ हजार स्क्वायर हाथ आया, ये आपको पता चल गया होगा। क्लियर, मतलब वो जमीन जो है आठ हजार स्क्वायर हाथ है। अब हमें निकालना है यहाँ पांच हाथ की लगी से मापने पर कितना होगा, पांच। अब यहाँ इसको स्टॉप करते हैं। अब एक लगी बराबर क्या होगा, एक लगी बोलते हैं एक धुर बराबर, एक धुर बराबर क्या होता है, एक लग्गी का स्क्वायर, एक लग्गी का स्क्वायर। तो यहाँ पर कितना पांच हाथ का लगी है, इसीलिए यहाँ हो जाएगा पांच हाथ, इसका हो जाएगा स्क्वायर, मतलब कि पांच पच्चे पच्चीस हाथ का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। यानी कि एक धुर का मान कितना आ गया यहाँ पर पांच हाथ के लगी के अनुसार पच्चीस स्क्वायर हाथ, कितना आया पच्चीस स्क्वायर हाथ, और यहाँ पर कितना आया था सोलह स्क्वायर हाथ। क्लियर। आप क्या करेंगे, जो टोटल जमीन है, टोटल जमीन तो इतना ही है, टोटल जमीन जो है ये वाला एक बीघा पांच कट्ठा वो कितना है, आठ हजार स्क्वायर हाथ है। तो क्या करेंगे, इसको हम पच्चीस से डिवाइड कर देंगे तो वो चीज धूर में चेंज हो जाएगा। किस में चेंज हो जाएगा, धूर में चेंज हो जाएगा। तो चलिए हम क्या करेंगे, इसीलिए क्या हो जाएगा, इसीलिए आठ हजार, आठ हजार हाथ का स्क्वायर बराबर में आठ हजार, आठ हजार डिवाइडेड में क्या हो जाएगा पच्चीस, इतना किस में आ जाएगा, धूर में आ जाएगा। अब इसको काटिए, पच्चीस तिया हो जाएगा पचहत्तर, फिर यहाँ बच गया पच्चीस दूनी पचास, यानी कि तीन सौ बीस आया। कितना आया, तीन सौ बीस धूर आया, इतना स्क्वायर हाथ बराबर। देखिए सवाल को समझिए, कोई बड़ा सवाल नहीं था। बोला गया था कि चार हाथ की लगी से जो जमीन एक बीघा पांच कट्ठा है वही जमीन पांच हाथ की लगी से मापने पर कितना होगा। तो सबसे पहले हम क्या किए, एक बीघा पांच कट्ठा जो जमीन था उसको हम टोटली धूर में चेंज कर दिए। तो पांच सौ धूर जमीन है, पांच सौ धूर जमीन एक बीघा पांच कट्ठा है, है कि नहीं। अब यहाँ अगर चार हाथ के लगी से देखा जाए तो यहां पर क्या आ जाएगा, एक धूर बराबर में कितना आ जाएगा, सोलह हाथ का स्क्वायर आएगा। कितना आएगा, सोलह हाथ का स्क्वायर। तो यहाँ जो टोटल जमीन था उसको हम स्क्वायर हाथ में चेंज कर दिए, यानी पांच सौ को गुना, ये वाला जो यहाँ पर पांच सौ धूर टोटल जमीन था उसको हम क्या किए, सोलह हाथ स्क्वायर से गुना कर दिए, क्योंकि ये वाला क्या है, एक धूर का मान है, ये वाला क्या है, एक धूर का मान है, इसीलिए हम गुना कर दिए। तो ये वाला क्या चेंज हो गया, पूरा स्क्वायर हाथ में चेंज हो गया। मतलब जो पांच सौ धूर था वो आठ हजार स्क्वायर हाथ में चेंज हो गया। अब ये जो जमीन है वो हाथ स्क्वायर में आ गया। कितने हाथ के लगी से, चार हाथ के लगी से। अब पांच हाथ के लगी से अगर देखा जाए तो एक धूर का जो मान है वो पच्चीस स्क्वायर हाथ होता है। अब पच्चीस हाथ स्क्वायर अगर होता है और टोटल जमीन इतना है तो इसको हम इससे अगर डिवाइड कर देंगे तो वो चीज़ धूर में आ जाएगा। तो इसीलिए आठ हज़ार को अगर डिवाइड हम पच्चीस से किए हैं तो तीन सौ बीस धूर आया। यही है इस सवाल का आंसर, तीन सौ बीस धूर। आप चाहे तो इसको कट्ठा में परिवर्तित कर सकते हैं। कट्ठा में परिवर्तित, परिवर्तन करने के लिए आपको बीस से भाग देना पड़ेगा तो वो चीज़ कट्ठा में परिवर्तित हो जाएगा। बीघा में करना है तो जो कट्ठा में आया है उसको भी बीस से भाग दीजिए, वो बीघा में चेंज हो जाएगा, है कि नहीं। इसी तरह करके ये क्वेश्चन बन जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन में क्या है, बोला गया है कि पांच हाथ की लग्गी से जो जमीन पांच कट्ठा दस दूर है, कितना पांच कट्ठा दस दूर है, वही जमीन, सॉरी यहाँ पर थोड़ा ब्लैक से लेते हैं इस, पांच कट्ठा दस दूर है, कितने कितने हाथ के लगी से, पांच हाथ के लगी से, तो वही जमीन साढ़े सात हाथ की लगी से कितना होगा। बस यही प्रक्रिया के द्वारा आपको बनाना है, कोई बड़ा चीज नहीं है। इस क्वेश्चन को खुद सॉल्व करना है, ठीक है। पहले पार्टीशन हम दे देते हैं, उसके बाद में ये जो कितना जमीन है, पांच कट्ठा दस दूर है, पांच कट्ठा कितना दस धूर है, तो ये जो जमीन है हम इसको पूरा धूर में पहले कन्वर्ट कर देंगे, क्योंकि धूर जो है वो बेसिक चीज है, धूर को हम लोग लगी से आसानी से निकाल सकते हैं। पांच कट्ठा मतलब कि एक कट्ठा में होता है बीस धूर, इसके लिए इसीलिए इसको क्या करेंगे, बीस से गुना करेंगे, और प्लस में कितना है दस धूर, तो बीस पचे कितना हो जाएगा, बीस पचे सौ हो जाएगा, और प्लस में दस, तो कितना हो जाएगा एक सौ दस धूर। इतना धूर जमीन है किसके बराबर, पांच कट्ठा दस धूर के बराबर अगर हम देखें तो एक सौ दस धूर आता है। अब पांच हाथ के लग्गी के अनुसार आप देखिए कि भाई कितना स्क्वायर हाथ आता है, फिर उसको इससे गुना कर दीजिए, फिर क्या कीजिए, देखिए साढ़े सात हाथ के laggi के अनुसार ek dhur बराबर कितना होता है, फिर उससे डिवाइड कर दीजिए, तो आपको धूर का मान पता चल जाएगा, है कि नहीं, कि साढ़े सात हाथ की laggi से कितना धूर होगा। आप देख सकते हैं कि जमीन वही है, लेकिन अगर हम देखें तो चार हाथ के laggi से यहाँ पर देखिए पाँच सौ धूर आ रहा है, और अगर वही जगह पर पांच हाथ हो जा रहा है तो तीन सौ बीस धूर आ रहा है। तो इस क्वेश्चन से थोड़ा सा आप एक अप्रोक्सीमेट अनुमान लगा सकते हैं कि अगर हाथ बढ़ेगा, मतलब laggi जितना बड़ा रहेगा, laggi जितना बड़ा रहेगा उतना धूर का मान जो है धीरे धीरे छोटा होता चलेगा। मतलब एक जमीन है, एक जमीन है, इसको हम दो पैमाना पर मापेंगे, एक पैमाना है तीन हाथ, एक पैमाना है तीन हाथ और एक पैमाना है चार हाथ। तो बताइए जब इसको धूर में हम निकालेंगे तो सबसे ज्यादा मान किस में आएगा, सबसे ज्यादा संख्या में मान किस में आएगा, तीन हाथ वाला में, क्योंकि यहाँ पर छोटा laggi से मापा गया है तो ज्यादा धूर होगा, यहाँ पर बड़ा laggi से मापा गया है तो धूर छोटा होगा। तो यहाँ से आप अनुमान लगा सकते हैं और इस सवाल को भी आप सॉल्व जरूर कीजिएगा, ये मुझे उम्मीद है। और चैट सेक्शन में इसका आंसर बताइएगा, चैट का ऑप्शन तो दिया ही गया है, और साथ में आपको पीडीएफ भी इसका प्रोवाइड कर दिया जाता है, पीडीएफ भी आप देखते होंगे, बार-बार वीडियो देखने की जरूरत नहीं है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, अब मिलेंगे अगला वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।